Hey everyone, welcome to Eazy Pharma. तो गाइस आज का हमारे यहाँ पे टॉपिक रहेगा एंटीकोएगुलेंट्स। अब देखिए एंटीकोएगुलेंट्स हमारे क्या होते हैं, इनको फुल डिटेल में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि सब्जेक्ट हमारे यहाँ पे चला है pharmacology D pharma second year का अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस। तो देखिए यहाँ पे हमने यूनिट स्टार्ट की है आपकी six, drug acting on blood and blood forming organs. तो इसके अंदर एक video lacture पहले हम डिस्कस कर चुके हैं हिमेटनिक एजेंट, तो इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, यहाँ से आप इसको ईजिली वॉच कर सकते हैं। तो आज हम यहाँ पे देखेंगे एंटीकोएगुलेंट्स। अब चलिए क्या होते हैं इनको डिटेल में यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो एक तरह से हमारी जो एंटीकोएगुलेंट्स ड्रग होती है, एजेंट होते हैं, इनका एक तरह से मेन वर्क होता है जो हमारी बॉडी में कोएगुलेशन होती है, एक तरह से इसको प्रिवेंट करना, एक तरह से रोकना, जिससे एक तरह से मतलब जो क्लोटिंग है, अनवांटेड क्लोटिंग है, वो वहाँ पे ना हो। अब इसके लिए आप थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं, पहले हम समझ लेते हैं कोएगुलेशन क्या होती है। देखिए कोएगुलेशन आपको पता चल जाएगा, उसी के बाद तो एक तरह से आपको समझ आएगा क्यों एक तरह से हम कोएगुलेशन को रोक रहे हैं। तो कोएगुलेशन एक तरह से हम नॉर्मल हिंदी में कहते हैं थक्का जमना। अब देखिए एग्जांपल यहाँ पर हम देख लेते हैं जिससे आपको सारे डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। देखिए नॉर्मल क्या होती है, जैसे हमारी बॉडी है, तो ये बॉडी मान लीजिए क्या है, हमारी बॉडी की स्किन है, हमारा हैंड है, या एक तरह से पाँव, कुछ भी यहाँ पे आप समझ लीजिए। तो नॉर्मल क्या होता है भाई, ऐसा कोई भी इंसान नहीं होता है जिसको कभी ना कभी कट ना लगा हो, बाई चांस कोई एक्सीडेंटल केस हो गया, कुछ एक तरह से कट वगैरह लग गया, या एक तरह से इंजरी वगैरह हुई, मतलब कोई भी कंडीशन हो, मान लीजिए हमारी जो स्किन है वहाँ पे कट लग गया, तो क्या होता है ब्लड बाहर आने लगता है। उस कंडीशन में आपने देखा होगा कुछ टाइम तक वो ऐसे रहता है, और कुछ टाइम बाद क्या होता है वहाँ पर जो आपका रेड ब्लड होता है, मतलब क्या होता है, मतलब वो जम जाता है। जम जाता है क्या होता है, मतलब बाहर वो ब्लड फिर नहीं आता है। तो वो जो एक तरह से प्रोसेस है, यानी इस तरह से जैसे हमारा ये हैंड है, हमारे हैंड की स्किन है, यहाँ पे कट लगा तो कट लग गया तो ब्लड आ रहा है। कुछ टाइम बाद क्या होता है, हमारे जो ब्लड के अंदर प्लेटलेट्स वगैरह होती हैं तो एग्रीगेशन हो जाता है, वो जुड़ती रहती है। इस तरह से क्या करती है, यहाँ पे एक तरह से थक्का फॉर्मिंग कर लेती हैं। अब ये एक तरह से नॉर्मली थक्का होता है, एक तरह से मतलब ब्लड जम रहा है, इसी को यहाँ पे हम कहते हैं कोएगुलेशन। देखिए एक तरह से थोड़ा सा यहाँ पे सोचने वाली बात है, ये जो हमारी कोएगुलेशन है तो इसको भाई हम प्रिवेंट रोकेंगे क्यों, एक तरह से हमारी बॉडी के लिए तो ये अच्छा है कि हम जो यहाँ पे एंटीकोएगुलेंट ड्रग की स्टडी कर रहे हैं तो इसको रोकने के लिए एक तरह से हम नहीं कर रहे हैं, हम एक तरह से यहाँ पे इसका यूज़ कर रहे हैं जो हमारी क्या होती है, अनवांटेड क्लोटिंग होती है। जैसे मान लीजिए हमारी जो ब्लड वेसल्स है ये भी हमारी, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो हमारी समटाइम क्या होता है, जो अनवांटेड क्लोटिंग यहाँ पे हो जाती है। मान लीजिए हमारी जो ब्लड वेसल्स है उसमें अनवांटेड क्लोटिंग हो गई भाई, इस तरह से हो गई, तो क्या होगा, एक तरह से हमारी जो ऑक्सीजन ब्लड जो एक तरह से हार्ट को मिल रहा है वहाँ पे कम मिलेगा, जिसकी वजह से क्या हो सकता है, कार्डियक अरेस्ट, हार्ट फेल वगैरह वहाँ पे हो सकता है। तो इस कंडीशन में इन ड्रग का हम यूज़ करते हैं। या मोस्टली कंडीशन ऐसी होती है जैसे ऑपरेशन केस वगैरह चल रहे होते हैं तो वहाँ पे भी जब कट वगैरह लगाते हो भाई सीधा बात है ब्लड वहाँ पे आता है, तो उस कंडीशन में ब्लड वहाँ पे ना जमे, यानी ब्लड को थिन का एक तरह से हम कह सकते हैं ब्लड को पतला करने के लिए वहाँ पे एंटीकोएगुलेंट ड्रग का हम यूज़ करते हैं। तो I think आपको समझ में आया होगा किस कंडीशन में एक तरह से हम यूज़ कर रहे हैं। यानी जो एक तरह से हमारा कट वगैरह लग रहा है वहाँ पे तो वो नॉर्मल है, उसमें हम यूज़ नहीं करेंगे। लेकिन मान लीजिए जो एक तरह से मतलब कोई पर्सन है जिसमें एक तरह मतलब हाथ हाथ उसको कोई चोट वगैरह लगी, इंजरी हुई है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे हम एंटीकोएगुलेंट ड्रग को दे देते हैं, तो क्या होता है जो हमारा थक्का जम रहा है ये वहाँ पे रुक सकता है और एक्सेस एक तरह से हमारा ब्लड ज़्यादा लॉस हो सकता है, क्योंकि एक तरह से हम कह सकते हैं हमारे जो ये एंटीकोएगुलेंट ड्रग है तो प्रॉपर जो एक तरह से यहाँ पे थक्का जम चुका है उसको तो एक तरह से नहीं रोकेंगे, लेकिन जो एक तरह से न्यू बनने वाला है उसको यहाँ पे रोकते हैं, जो एक तरह से अनवांटेड क्लॉट होता है। तो आई थिंक आपको समझ में आएगा एंटीकोएगुलेंट्स हमारी क्या होती है। चलिए अब हम देख लेते हैं फर्स्ट इसकी डेफिनेशन। Those drugs which prevent, एक तरह से हमारी वो ड्रग जो एक तरह से प्रिवेंट करती है, रोकती हैं ब्लड कोएगुलेशन को, is called anticoagulants drug. चलिए इसमें नेक्स्ट हम देख लेते हैं, they do not dissolve clot that है ऑलरेडी फॉर्म। अब देखिए एक तरह से जो हमारा क्लोट पहले से बन चुका है उसको तो यहाँ पे ये नहीं रोकेंगी, but are use to inhibit the formulation of new clot. लेकिन एक तरह से जो न्यू क्लोट बनने वाला है उसकी फॉर्मुलेशन को ये रोकती हैं। ये हमारा हो गया। साथ ही में also called as blood thinner, एक तरह से हमारे ब्लड को पतला करने के लिए हम इनका यूज़ करते हैं, तो एक तरह से हम इनको ब्लड थिनर के फॉर्म में भी जानते हैं। देन चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं इसका क्लासिफिकेशन, यानी एक तरह से हम देखेंगे एंटीकोएगुलेंट के रूप में किस किस का हम यूज़ करते हैं। तो देखिए टू टाइप्स हम यूज़ करते हैं। फर्स्ट होते हैं हमारे यहाँ पे इंजेक्टेबल एंटीकोएगुलेंट्स, एक तरह से जिनको बॉडी हम इंजेक्ट करते हैं। इसमें हम देख लेते हैं कौन कौन से हमारे आएंगे। फर्स्ट आएगा यहाँ पे हिपेरिन। देखिए हिपेरिन एक तरह से हम कह सकते हैं हमारा मतलब बहुत ही अच्छा एंटीकोएगुलेंट ड्रग होता है। इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन हम आगे डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पे एनक्लोड आ जाएगा, साथ में यहाँ पे हमारा लेपिरुडिन आ जाएगा और साथ ही में डेनपेरोइड आ जाएगा। तो ये हमारे एक तरह से इंजेक्टेबल तरीके से दिए जाते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे ओरल एंटीकोएगुलेंट्स, हमारे काउमेरिन डेरिवेटिव्स आ जाएंगे, जैसे यहाँ पे वारफेरिन सोडियम हो गया, साथ में यहाँ पे एसिनो काउमेरिन हो गया, साथ में यहाँ पे डिकुमेरोल हो गया। तो हमारे कुछ ऐसे होते हैं जिनको एक तरह से हम क्या करते हैं यहाँ पे ओरल देते हैं। अभी हम देख लेते हैं इंडेन डायोन डेरिवेटिव्स, इसमें हमारा फिनेन डायोन आ जाएगा। तो एक तरह से हमारे हो गए यहाँ पे ओरली। तो देखिए क्लासिफिकेशन हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब हम देख लेते हैं इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन। अब किस तरह से एंटीकोएगुलेंट ड्रग बॉडी में फार्माकोलॉजिकल एक्शन शो करते हैं इसको हम देखेंगे। तो देखिए इसके अंदर हम देखने वाले पेरेंटल एंटीकोएगुलेंट्स, जिसके अंदर हमारे यहाँ पे आएगी हिपेरिन। एक तरह से हम कह सकते हैं हमारी जो हिपेरिन होती है ये एक स्ट्रॉन्ग एंटीकोएगुलेंट ड्रग होती है, इसलिए एक तरह से मतलब इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, इसलिए इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं हिपेरिन। तो देखिए हिपेरिन इंग्लिश और हिंदी में हम इसको हिपेरिन ही कहते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। फर्स्ट हम देखते हैं एक तरह से जो हमारी हिपेरिन होती है पाई कहाँ जाती है। तो it is found in mast cell of lungs, liver and intestinal mucosa. जो एक तरह से लंग्स, लीवर और इंडस, उसकी एक तरह से मास्ट सेल से हम इसको ऑब्टेन करते हैं, मतलब ये पाई जाती है। साथ ही में अगर कॉमर्शियली रूप से हम इसको देखें तो एक तरह से जो ओक्स लंग, जो एक तरह से भेड़ बकरी होती है उनके जो लंग्स वगैरह होते हैं उससे, साथ में पिग की इंटेस्टाइनल मुकोसा से एक तरह से हम इसको ऑब्टेन करते हैं कॉमर्शियली रूप से। साथ में heparin is a strong anticoagulant agent होता है, यानी एक तरह से कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है, इसलिए एक तरह से मोस्टली इसका यूज़ किया जाता है। अब चलिए एक तरह से हम यहाँ पे समझ लेते हैं कैसे पूरा हमारे फार्माकोलॉजिकल एक्शन यहाँ पे शो करता है। एक तरह से हम कह सकते हैं हमारी एक प्रोसेस की तरह रहेगी, तो आपको माइंड में एक तरह से स्टेप बाय स्टेप इसको फोकस करना है, जिससे अच्छे से आपको यहाँ पे ये समझ आ सके। हिपेरिन इंट्रोड्यूस इंट्रावीनसली, एक तरह से हमारा जो हिपेरिन है इसको एक तरह से कह सकते हैं आईवी तरीके से इंजेक्शन के थ्रू हम बॉडी के अंदर इंजेक्ट कराते हैं। देन इट एक्टिवेट, एक तरह से बॉडी के अंदर जाके एक्टिवेट कर देती है प्लाज्मा एंटी थ्रोम्बिन थर्ड को। अब देखिए प्लाज्मा एंटी थ्रोम्बिन थर्ड क्या होता है, हमारी बॉडी के इंटरनल एक तरह से ये प्रोसेस होती है। एंड मेक कॉम्प्लेक्स, एक तरह से हमने हिपेरिन को इंट्रोड्यूस कराया, बॉडी के अंदर लिया, आईवी तरीके से इंजेक्शन के थ्रू। साथ ही में एक तरह से इसने क्या कर दिया, एक्टिवेट कर दिया प्लाज्मा एंटी थ्रोम्बिन थर्ड को, एक तरह से उसके साथ में इसने कॉम्प्लेक्स यहाँ पे बना लिया। पे क्या होता है नाउ, इसके बाद में क्या होता है, this complex bind with clotting factor. एक तरह से यहाँ पे जो हमारा एक्टिवेट हुआ था क्या चीज़, प्लाज्मा थ्रोम्बिन थर्ड, और इसने कॉम्प्लेक्स बनाया था। ये जो हमारे यहाँ पे कॉम्प्लेक्स है ये एक तरह से जाकर बाइंड हो जाता है क्लोटिंग फैक्टर, जो एक तरह से क्लोटिंग एक तरह से मतलब करते हैं, क्लोटिंग की फॉर्मुलेशन करते हैं। फैक्टर कौन कौन से होते हैं हमारे, कुछ यहाँ पे फैक्टर होते हैं एक तरह से ऑन इंट्रिंसिक, एक तरह से हम कह सकते हैं मतलब इंटरनल और एक्सटर्नल रूप से, जो एक तरह से हमारे पाथ होते हैं ब्लड कोएगुलेशन के। एंड एक तरह से क्या करती है, इनएक्टिवेट कर देती है देम। इनएक्टिवेट देम का देखिए सीधा सीधा मतलब है, यहाँ पे क्या हुआ था, एक तरह से हमने जो हेपेरिन बॉडी के अंदर लिया था, इसने एक्टिवेट किया था प्लाज्मा थ्रोम्बिन थर्ड को, उसके साथ में कॉम्प्लेक्स बनाया। ये कॉम्प्लेक्स हमारा बाइंड हो गया क्लोटिंग फैक्टर के साथ में, जो हमारी क्लोटिंग के लिए एक तरह से रेस्पॉन्सिबल होते हैं, साथ में इंटरनल एक्सटर्नल इंटरनल पाथवे में। और यहाँ पे इसने क्या कर दिया, इनएक्टिवेट कर दिया किसको, एक तरह से हमारे जो यहाँ पे मतलब फैक्टर है क्लोटिंग फैक्टर को। तरह जो क्लोटिंग के फैक्टर है वही एक तरह से यहाँ पे इनएक्टिवेट हो जाएंगे। मान लीजिए आप कुछ काम कर रहे हैं, आप ही उसके लिए नहीं रहेंगे तो कैसे एक तरह से वर्क होगा। जब इनने एक तरह से इन फैक्टर्स को यहाँ पे इनएक्टिवेट कर दिया तो सीधा हम कह सकते हैं रिड्यूस हो गई यहाँ पे क्लोटिंग, क्लोटिंग हमारी नहीं होगी। आप समझे एक तरह से एंटीकोएगुलेंट यानी एक तरह से ब्लड की क्लोटिंग को यहाँ पे रोक दिया गया है। तो इस तरह से हेपेरिन हमारी ये वर्क करती है। आई थिंक आपको फार्माकोलॉजिकल एक्शन बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ आया होगा। अब हम देख लेते हैं इसकी इंडिकेशन, किस तरह से हम इसका यूज़ करते हैं। तो हेपेरिन इज़ एन एंटीकोएगुलेंट, एक तरह से हमारी एंटीकोएगुलेंट होती है। साथ में एक तरह से इसका यूज़ किया जाता है वेरियस कंडीशन में, जैसे एक तरह से अनस्टेबल एंजाइना। देखिए अनस्टेबल एंजाइना हमारे क्या होता है, एंजाइना क्या होता है, फार्माकोथेराप्यूटिक में हमने डिटेल में आपको बताया हुआ है, तो यहाँ पे मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। जो एक तरह से अनस्टेबल एंजाइना होता है उसमें एक तरह से क्लोटिंग का जो मसला है उसमें यूज़ किया जाता है। साथ में डायलिसिस जो एक तरह से किडनी रिलेटेड डिसीज होती है। साथ में यहाँ पे पल्मोनरी एम्बोलिज्म में इस तरह से यूज़ किया जाता है। क्या होता है, हमारी जो पल्मोनरी होती है उसमें एक तरह से ब्लड कुछ क्लोट वगैरह होता है, इसकी फॉर्मिंग को रोकने के लिए। साथ में यहाँ पे आर्टेरियल थ्रोम्बोसिस यानी एक तरह से जो थक्का वगैरह होता है उसको ये रोकती हैं। तो इस तरह से हमारी यहाँ पे इंडिकेशन रहती है। अच्छा यहाँ पर हम देख लेते हैं डोज, कितनी डोज में एक तरह से इसको लिया जाता है। अब देखिए हमने आपको काफ़ी बार बताया एक तरह से जो हमारी डोज होती है वेरी करती है पेशेंट को पेशेंट, और एक तरह से डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करती है किस तरह से इसको चलाता है। सब डॉक्टर अपने हिसाब से चलाते हैं, कुछ ज़्यादा गर्म दवाई चलाते हैं, ज़्यादा एम जी चलाते हैं, कुछ कम एम जी चलाते हैं। तो हमने एवरेज के हिसाब से यहाँ पे लिखी हुई है। जैसे फॉर चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के एक तरह से देखा तो पचास से सौ यूनिट पर केजी के हिसाब से। साथ में हेपेरिन हमारी जो हेपेरिन होती है अवेलेबल होती है यहाँ पे वन थाउजेंड यूनिट पर एम एल, साथ में यहाँ पे फाइव थाउजेंड यूनिट पर एम एल और साथ में यहाँ पे twenty five thousand per unit पर एम एल। एक सेक्टर में एक तरह से हमारी ये अवेलेबल होती है। साथ में वारफेरिन सोडियम को फाइव टू टेन एम जी हम दे देते हैं। साथ में यहाँ पे एसिनोकाउमेरिन को यहाँ पे हम एक तरह से आठ से दस एम जी दे देते हैं। तो हमारी यहाँ पे ये डोज होती है। अब चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशन। कॉन्ट्रा इंडिकेशन का सीधा मतलब होता है कुछ हमारी ऐसी कंडीशन जिसमें एक तरह से हमारी जो हेपेरिन वगैरह ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है हमारे जो anticoagulant ड्रग है, उस कंडीशन में हम इसको नहीं दे सकते। जैसे these drugs are contraindicated in, एक होता है यहाँ पे क्रोसिस। क्रोसिस एक तरह से हमारी लीवर से रिलेटेड डिसीज होती है, हमने इसको आपको इसको डिटेल में पढ़ाया हुआ है फार्माकोथेराप्यूटिक में। साथ में रीनल फेलियर में हम इसको नहीं दे सकते। साथ में ब्लीडिंग डिसऑर्डर, ब्लीडिंग डिसऑर्डर एक तरह से हो रहा है तो उसमें भी हम इसको नहीं दे सकते। मान लीजिए ब्लीडिंग हो रही है, ब्लड ज़्यादा बॉडी से जा रहा है, उस कंडीशन में एंटीकोएगुलेंट देगा तो एक तरह से क्या कर देगा, ब्लड को एक तरह से मतलब पतला कर देगा। उस कंडीशन में ब्लड जो लॉस हो रहा है वो हिसाब से ज़्यादा होगा तो उस कंडीशन नहीं दे सकते। साथ में सीवर हाइपरटेंशन उसमें हम दे सकते हैं। साथ में यहाँ पे क्रोनिक एल्कोहोलिक्स, तो एक तरह से हमारी कुछ ऐसी कंडीशन में एक तरह से मतलब ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है, वहाँ पे हम इसको नहीं दे सकते। अब देखिए हमारा जो टॉपिक है यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। इसकी डेफिनेशन हमने हिंदी प्लस इंग्लिश में यहाँ पे लिखी हुई है, जो बच्चे इंटरेस्टेड है वो इसको लिख सकते हैं। अब देखिए आपका कोई भी डाउट पूरे ही इस टॉपिक से रिलेटेड रह जाता है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आपका कोई पर्सनल डाउट आप उसको पर्सनली क्लियर करना चाहते हैं तो एक तरह से आप हमसे Instagram पे जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब आपको video lacture कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ ही में अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स साथ भी शेयर करें एंड आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं जल्दी ही आपसे नेक्स्ट video lacture में।